राची में राहगीरों से छिंताई की घटनाएं बदस्तूर जारी है बितेशाम कड्रू शेत्र में सरयाम एक महिला से पर्स छिंताई की घटना सामने आई लेकिन अपराधियों के मनसूबों पर बहादुरी युवक ने बहादुरी दिखाते हुए पानी फेर दिया दरसल युवती से पर्स छीन कर भाग रहे अपराधियों का एक युवक ने पीछा कर मोटर साइकल से गिरा दिया जिसके बाद मोटर साइकल सवार अपराधियों महिला का पर्स और मोटर साइकल सडक पर ही छोड़ कर फरार हो गये घटना की जानकारी मिलता ही घटना स्थर पर पहुंची पुलिस ने अपराधियों की मोटर साइकल जब्त कर लिया और अपराधियों की पहचान मिल जुट गई है वहीं अपराधियों के मनसूबों पर पानी फेरने वाले यूवक ने जिस तरह एक जागरुक नागरिक होने का मिशाल पेश की है वह वाकई प्रेड़ना दायक है मौके पर पीडित महिला के साथ साथ मौझूद पुलिस कर्मी और अस्थानिये लोगों ने बहादूर यूवक रुद्रेश को धन्यवाद दिया कई आठके तो ने आपना छाए उनके पीछी पाराया आगर पीड़ गोरिक अपने वाइख से और दो धक्रमार के पिडा किराव तो अदिया है मौइल मिल गया ना मौइल तो मिल पर्स के अटने ने सबकुछ मेंचिता है पर्स भी लिने के भाग आता हैं यह यह पर्स पर्स में सारे समाग का जाथ है गौरतलब है कि जस तरह रुद्रेश ने हिम्मत दिखाते हुए अपराधियों के मनसूब पर पानी फेर जिया जोरत है सभी को इस तरह जागरुक रहने की तभी इस तरह के अपराधियों पर नकेल कसा जा सकेगा न्यूजविंग के लिए राची से रफी शमी की रपोर्ट